ncertsolutions की इस सीरीज़ में आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर टेन, जो कि vectoralgebra है, इसकी सीरीज़ हम कर रहे हैं। तो इसकी एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड अब देखने वाले हैं। इसी टाइप का क्वेश्चन हमने जो प्रीवियस वीडियो था उसमें भी किया था, जिसमें हमसे पूछा गया था कि हमको एक vector लिखना था जिसका मैग्नीट्यूड सेम हो। यहाँ पे पूछा गया है हमको ऐसे वेक्टर्स लिखने हैं जिनकी डायरेक्शन सेम हो। तो बच्चों डायरेक्शन सेम का मतलब क्या है कि दो वेक्टर्स हैं जो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। मान लीजिए मेरा ए vector है कोई भी जो इस डायरेक्शन में जा रहा है। अब इसी डायरेक्शन में जाने वाला vector अगर मैं उसका किसी संख्या से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मान लो टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो वो vector भी उसी डायरेक्शन में जा रहा होगा, लेकिन वो दो यूनिट ऊपर पहुंच जाएगा। ठीक है, तो इसी कंसेप्ट से हम इसमें दो वेक्टर्स हैं उनको लिखने वाले हैं। तो मान लो मेरा ए vector है जिसको मैंने मान लिया i plus j plus k, यानी ये एक यूनिट vector है। अब बच्चों मैं क्या कर सकता हूँ, एक बी vector लिखता हूँ जिसमें मैं क्या करता हूँ, आई को मैं two I two J two K से लिख देता हूँ, two I plus two J plus two K. तो ये ऐसे वेक्टर्स हो गए जो सेम डायरेक्शन में जा रहे होंगे। क्यों? क्योंकि देखिए इनमें से मैं यदि दो कॉमन ले लेता हूँ, टू कॉमन ले लेता हूँ, तो ये i plus j plus k बचेगा और ये दोनों वेक्टर्स क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। इसका मतलब ये निकल के आएगा कि यदि ए vector ये है तो जो बी vector है वो दो यूनिट इससे ऊपर चल रहा है। यदि मैं इसी में बच्चों थ्री का मल्टीप्लाई कर देता तो वही vector क्या होता, थ्री यूनिट ऊपर हो जाता। तो मान लो मैं एक vector सी और लिख देता हूँ जो कि मान लो मेरा है three I plus three J plus three K. तो ये मेरे ऐसे वेक्टर्स हो गए जो i plus j plus k के कैसे हैं, सेम डायरेक्शन में हैं। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से कोई भी वेक्टर्स आप लिख सकते हैं, इसके इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस पॉसिबल हैं, कोई भी आप वेक्टर्स लिख सकते हैं। तो हमें ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा, जो वेक्टर्स हैं यदि हम उसमें किसी, अ, अ, स्केलर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, कोई डिजिट का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो वो vector उतना ही ऊपर या उतना ही नीचे पहुंच जाता है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियोस में।